हाय एवरीवन, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के फॉर्मेशन के पीछे कुछ स्ट्रांग वजह रहते हैं। ऐसा ही कुछ वजह था जब unitednations को बनाया जाता है 1945 में। तब 1945 में टोटल 50 countries थे और 2024 में 195 countries हैं। 1945 में और 2024 में जो एक चीज कॉमन देखने को मिल रहा है unitednations में वो ये है कि तब भी इसके 5 Permanent members थे और आज भी इसके 5 Permanent members हैं। कहने का मतलब है कि तब से लेके अब तक unitednations के स्ट्रक्चर में कोई खास चेंज नहीं हुआ। एज अ रिजल्ट हम कह सकते हैं कि यूएन का जो इफेक्टिवनेस है वो ऑलमोस्ट खत्म हो चुका है। इसी बीच 2 अप्रैल को डॉक्टर Jaishankar सर Gujarat में रहते हैं, जहां पे वो मीडिया से ब्रीफ कर रहे होते हैं। वहां पे उन्होंने बहुत ही अच्छे तरीके से ये कहा कि unitednations के Security Council में बदलाव, रिफॉर्म की जरूरत है और Bharat को एक Permanent Seat मिलना चाहिए। और इसके पीछे वो काफी अच्छे तरीके से एग्जाम्पल्स देते हैं और एक्सप्लेन भी करते हैं। इस वीडियो में हम दो पॉइंट्स के ऊपर फोकस करने वाले हैं प्राइमरीली। सबसे पहला पॉइंट हमारा रहने वाला है कि हम कुछ एग्जाम्पल्स को कोट करेंगे और हम जानेंगे कि क्यों unitednations का जो इफेक्टिवनेस है वो घट गया है, और उसके बाद हम जानेंगे कि डॉक्टर Jaishankar सर ने और क्या कहा। मगर आगे बढ़ने से पहले आपको मेरा एफर्ट पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, और अगर आपके पास मेरे लिए कोई सजेशन है तो वो भी आप मुझे ईमेल करके बता सकते हैं। ऐसे आपको मल्टीपल आर्टिकल्स मिल जाएंगे जहां पे बहुत ही सिस्टमैटिक तरीके से ये बताया गया है कि बीते कुछ सालों में यूनाइटेड नेशन Security Council या, या यूनाइटेड नेशन का जो इफेक्टिवनेस है वो खत्म हो गया है और ये कहीं ना कहीं एक पॉलिटिकल अखाड़ा बन गया है जहां पे China और रशिया एक तरफ रहते हैं और बाकी जो 3 Permanent members होते हैं वो एक तरफ होते हैं। अब जो सोच था unitednations को बनाने का, उसके पीछे का ऑब्जेक्टिव था कि किसी भी तरीके से वॉर को या वॉर लाइक सिचुएशन को रोका जाए और उसके लिए बातचीत किया जाए, उसके लिए प्रेशर क्रिएट किया जाए। तो इन अ वे हम कह सकते हैं कि ये एक geopolitical टेंशन को कम करने का एक ऑर्गेनाइजेशन था, लेकिन अब ये कंप्लीट तरीके से एक पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन बन के रह गया है। अगर हम सिर्फ दो एग्जाम्पल्स को कोट करें जो कि रिसेंट के एग्जाम्पल्स है, एक तो सबसे पहले हम रशिया यूक्रेन वॉर को देख सकते हैं जहां पे 2 साल से ऊपर हो चुका है रशिया और यूक्रेन दोनों वॉर में हैं, और कहने की जरूरत नहीं है कि वॉर कहीं पे भी हो, मासूम लोगों की जान तो जाती ही जाती है। और उसके बाद जिस तरीके से इसराइल अटैक कर रहा है गाजा में, या इसराइल और हमास के बीच में जो कॉन्फ्लिक्ट है, इसके बारे में मल्टीपल ऐसे रिपोर्ट्स पब्लिश किए गए हैं, बताए गए हैं, फैक्ट्स है, फिगर है, जिसमें ये बताया जा रहा है कि इसराइल बहुत ही रैंडम तरीके से या कह ले कि बहुत ही इरिस्पॉन्सिबल तरीके से गाजा में अटैक कर रहा है, जिससे कि बहुत हद तक 90-95% केसेस में ऐसा देखा जा रहा है कि सिविलियंस की कैजुअलिटी काफी हाई हो रही है। यूएस इसराइल के पीछे एक बहुत बड़ा बैकिंग है और वो इसराइल को पैसे भी दे रहा, वेपन्स भी दे रहा, और दूसरी तरफ से यूनाइटेड नेशन Security Council में वो इमीडिएट सीज फायर को लेके प्रपोजल भी लाता है। जब भी कोई ऐसा प्रपोजल लाता है यूएस तो उसे China और रशिया अपोज करते हैं, और अगर कभी रशिया या China कोई प्रपोजल लाते हैं तो उसे यूएस अपोज करता है। तो इन अ वे हम समझ सकते हैं कि मुद्दों के ऊपर बात नहीं होती है, बात यह होता है कि उस प्रपोजल को किसने लाया था और क्यों लाया था। तो United Nation as an revenge platform की तरह ये उभरता हुआ जा रहा है, या हम या तो हम ये कह लें कि बहुत हद तक उभर चुका है। बीते कुछ सालों में और खास करके कोविड के दौरान जिस तरीके से Bharat ने लगभग 100 से भी अधिक देशों को फ्री के वैक्सीन दिए थे, ये बताता है कि Bharat एक रिस्पॉन्सिबल कंट्री की तरफ आगे बढ़ रहा है। ये वही दौर था जब यूएस अपने देश में खूब सारे वैक्सीन्स को इकट्ठा करके रखा था और लो और मिडिल इनकम कंट्रीज के साथ वो वैक्सीन्स को शेयर करने से साफ-साफ मना कर दिया था। तो यूनाइटेड नेशंस हो गया या यूनाइटेड नेशंस Security Council हो गया, ये सब काफी एक रिस्पॉन्सिबल जगह होते हैं जहां पे रिस्पॉन्सिबल देश को ही जाना चाहिए। और उसके बाद बीते कुछ सालों में हमारा जो इकोनॉमिक ग्रोथ है वो भी कंपैरेटिवली और सब देशों से काफी अच्छा है। और कहीं ना कहीं China हो गया, France हो गया, रशिया हो गया, ये सब देश भले एक दूसरे को अपोज करते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं इनके भी दिमाग में होता है कि इस पूरे ऑर्गेनाइजेशन को रिफॉर्म ना किया जाए। अगर इस ऑर्गेनाइजेशन को रिफॉर्म करते हैं तो कहीं ना कहीं आज पांच Permanent मेंबर्स हैं, पॉसिबिलिटी ये भी हो सकता है कि कल को इसमें पांच मेंबर्स और आके ऐड हो जाएं। ये कुछ इसी तरीके से है कि China हो गया या France हो गया या बाकी और जो तीन मेंबर कंट्रीज हैं, इनका जो पावर है वो बट जाएगा। तो कोई भी देश ये नहीं चाहता है कि उसका जो पावर है या उसका जो वीटो का अधिकार है वो कमजोर हो। भले पूरे दुनिया में ग्लोबल टेंशन बढ़ जाए, फिर भी ये लोगों का यही अटेम्प्ट होता है कि किसी भी तरीके से इनका जो पावर है वो नहीं घटना चाहिए। मिडिल ईस्ट में टोटल 18 देश हैं और इनका रिप्रेजेंटेशन करने वाला यूनाइटेड नेशंस में एक भी देश नहीं है। अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में टोटल 54 कंट्रीज हैं, इनका रिप्रेजेंटेशन कोई भी नहीं है। ये काफी है बताने के लिए कि क्यों यूनाइटेड नेशंस को बहुत ही सख्त और इमीडिएट तरीके से रिफॉर्म की आवश्यकता है। हालांकि बहुत बार ऐसा हुआ है कि France ग्लोबल प्लेटफॉर्म पे आके Bharat के बारे में वो बहुत बार कह चुका है कि Bharat को यूनाइटेड नेशंस Security Council में Permanent सीट मिलना चाहिए। इसके अलावा भी जिस तरीके से बीते कुछ सालों में जापान, इजिप्ट, जर्मनी, इन देशों का भी जो राइज हुआ है, तो कहीं ना कहीं अगर आपको पूरे दुनिया में पीस एंड प्रॉस्पेरिटी को अगर आपको मेंटेन करना है तो आप ये नहीं कह सकते कि हाँ जो पांच Permanent मेंबर्स थे 1945 में वही लोग सफिशिएंट हैं। इसके अलावा भी बहुत सारे एक्सपर्ट्स ये कहते हैं कि रशिया यूक्रेन का वॉर को रोका जा सकता था अगर रशिया और यूक्रेन डायलॉग और डिप्लोमेसी को प्रमोट करते हैं और इन अ वे दुनिया में कहीं पे भी लड़ाई हो तो यूएस के जो आर्म्स मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज होते हैं उनको बेनिफिट पहुंचता ही पहुंचता है। और इनफैक्ट अगर आपके पास वक्त रहे तो आप कभी सिप्री का वेबसाइट जाके पढ़िएगा तो आपको मालूम पड़ेगा, लेटेस्ट रिपोर्ट ये कहता है कि दुनिया में टॉप 10 आर्म्स मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज में स्टार्टिंग के 6 कंपनीज यूएस के ही हैं। इसके अलावा भी जिस तरीके से इसराइल गाजा में अटैक कर रहा है इसको भी रोका जा सकता है। हमास ने इसराइल के ऊपर अटैक किया जो कि गलत था, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि इजराइल को ये लाइसेंस मिल जाता है कि वो कॉमन सिविलियंस को मारे। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफ़ी चाहूँगा। मैं चाहूँगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you, take care, good bye.